प्रकार पड़त नहीं गटकारस्तान गट रचुन है सरकार कसे पाड़ना जाई आनि तैंच्छा घरात्या प्हाट्या पाटी ऐसे कुछ नहीं कुछ पोश्चिश करते आ रही है कि जो सरकार है महाविका सगाड़ी ती वो गिस्ती रहे जिदे साहब भले हमसा बालग होने की बाते कर रहे हैं लेकिन इसके मुक्षे सुत्रधार जो भारती जंता पाटके नेता है जिदान सबागी निवटनुख होने के बाद लोगों के सुनाव के बाद खुद एगना शिंदे जी ने हमें बुलाय था करने के लिए मीटिंग करने के लिए उनके बंगले पर गया वहाँ पर कोलापूर के भी विधायक मौजूद थे हमारे मन में कोई शंका नहीं जब उनके मन में क्या खेर था उसकी जानकारी नहीं लग पाई अधर नहीं जाए गया हमें उसके पाल घर ले जाए गया हमें फोटल पर से रुकाया गया हम सब मैंने वहां पर शाय वाले को और वहां बैठे वे कुछ लोगों से पूछा कि यह रस्ता कि और जाता है क्योंकि हमें मैं अज्यात था इस बाते कि हमें कहां ले जाया जा रहा है ताव उन्होंने मुझे बताएगी रस्ता गुजरात की तरफ जाता है अधर निया भूम्रे साहब आले अधर निया सत्तार साहब आले तीन मंत्री आले तीन मंत्री वहां पर आये और उसके बाद उनकी एकनाशिंदे जी से कुछ बाचीत हुई और उसके बाद गाडी प्रभाकर निकाल निकाल रहते हैं और उसके बाद लगातार उनके बीच में फोन कॉल्स हो रहे थे कि ये गाड़ी या तुसरी गाड़ी निकली या नहीं पर हमें फिर उसके बाद शंका हुई में मुझे शक हुआ कि हमें गुजरात लेकर जाया जा रहा है और क्यू ले जाया जा रहा है हमें गाडियां मिली और हमें बिल्कुल जानकारी नहीं थी कि हम कहां जा रहे हैं जानकारी दी मैंनों ये भी बताए कि मैं इतर रस्ते में नहीं उतर पाऊंगा लेकिन सूरत में हम जब गए वहाँ पर फाइस्टा होटल में हमें ले जाया गया वहाँ पर इतना बड़ा पुलिस बंदोबस मैंने देखा जो कभी आज तर मैंने महराष्ट में नहीं देखा था पर नाच रहे थे प्रशाषन सालोता का भारती जनता पार्टी ची गुलाम गिरी करता माधा तेंच्छे शी वाद निर्वान जला मेरा उन लोगों के साथ बहत हो गई कि भारती जनता पार्टी की बातों के ऊपर आप लोग क्यों चल रहे हैं मैंने फिर भी आगे बात बढ़ाई मैंने शिंडे साथ आपको बोला कि मुझे यहां रहने की कोई इच्छा नहीं है मैं पुलिस आलो से भी बाचित हुई मैं पैदल ही रस्ते पर चल रहा था जिसकी बात वहां से निकल के लोग जो हैं वो मेरे पीछे पीछे निकले करन के निगला साड़े बारा ते तीन चादर में रस्ते और शुसाट अंदर रात्री में चलो तो तो वरुन पाउस होता है देर रहा साड़े बारा से तीन बजे की बीचों मैं खुद अंधेरे में अकेले चल रहा था मेरे फोन की बैटरी बिल्कुल खाली हो चुकी थी बंद हो चुकी थी उन्होंने आगे मुझे लोकेशन भी मैंने कुछ लोगों तक पहुचाया कि मैं यहां यहां मौजूद करें नजदीक में मौजूद एक कॉलेज के पास में रुका अफी मुझे जानकारी दी गए कि एक गाड़ी मुझे लेने के लिए आने वाली है लेकिन कोशिश की लेकिन कोई भी गाड़ी वहां नहीं रुख रही ही मुझे लेने के लिए कोई मराठी व्यक्ति वहां पहुच रहा है वहां तुरंटी 25 से 30 वाले आए जिनने मुझे धेर लिया सरकारी हस्पिटाल में जिसकी बाद मुझे शक हुआ कि आखिर मुझे कि शुगर नहीं तो आखिर मुझे क्यों अस्पिटाल ले जाए गया तुम्हेता पेशला एंठ नहीं तुम्हें तो आखिर गपासा तुम सचे रहते हैं तो अधिक रहते लोगों के वहां पर शांत वे मैं नहीं पिशक पैदा हूँआ जो मैंने उनसे कहा कि मुझे किसी भी इलाज की जरूरत नहीं है और उसके पास एक बढ़ा बंदोबस लगाया गया मेरे आगे पीछे